Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने और आपको पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है कुदरत का कौन सा बड़ा करिश्मा आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, कौन सी ब्लेसिंग आपकी तरफ आ रही है। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे, जो बात आपकी सिचुएशन के according आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देखते हैं कुदरत का कौन सा बड़ा करिश्मा चमत्कार आपको बहुत जल्द शीघ्र अतिशीघ्र देखने को मिलेगा। ये एक timeless reading है गाइस, आप जब कभी भी इसे देखोगे ये आपको हेल्प करेगी। Three of swords, death और रीबर्थ। ओके गाइस, देखो ये ये सिचुएशन किस बारे में बताई जा रही है। यहाँ पर आपकी तकलीफ़ के बारे में बताई जा रही है गाइस, आपके प्रॉब्लम के बारे में बताया जा रहा है। एक कहता है ना कि एक हद के पार किसी ने जाकर बहुत बुरी तरीके से कह सकते हैं गाइस कि सिचुएशन को सहा है। कोई स्थिति आपकी लाइफ की ऐसी है जहाँ पर एक कहते हैं ना कि आप किसी को बयां नहीं कर सकते कि आपकी लाइफ में अभी चल क्या रहा है या आपका दिल कितना दुखा हुआ है। मतलब एक एक बात पक्की है गाइस कि आपकी राइट now life में जो सिचुएशन चल चल रही है ना, वहाँ पर कुछ चीज़ें स्पष्ट और क्लियर आपको हो चुकी है कि कुछ चीज़ों की एंडिंग कह सकते हैं गाइस, कुछ चीज़ों का ऐसा कि जहाँ पर जहाँ पर आपका दिल जो है ना वो इस बात के लिए गवाही दे दे कि इन चीज़ों में कभी ठीक होना संभव नहीं है, और अगर ये ठीक होता है तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए सही नहीं है। कुछ चीज़ों में समझौता है ना आपका, वो एक त्याग और समर्पण के आधार पर रखा जा रखा जाने की परिस्थितियाँ बन रही थी गाइस। मे बी हो सकता है कि बुरी सिचुएशन में आपने अपने घुटने नहीं टेके हैं या कुछ ऐसा आपके साथ हुआ है जहाँ पर कह सकते हैं कि पहली बार आपने अपने लिए स्टैंड लिया है। और ऐसा ही होता है गाइस कि जब कोई इंसान पहली बार या जब कभी भी अपने लिए स्टैंड लेता है ना तो वो दुनिया की नज़र में बहुत बुरा हो जाता है। मुझे ऐसा लगता है कि शायद अभी के हाल आपके यही है कि आपको ऐसा लग रहा है कि आप अपनों के लिए या किन्हीं लोगों के लिए बहुत बुरे बन चुके हो। शायद आप जैसा बुरा कोई भी नहीं हो सकता है, बहुत ज़्यादा बुरे बन चुके हो आप।
और आपके दिल में यही है कि जितना बुरा आपके बारे में सोच सकते हो ना सोचो, आपको अब कोई जज करे ना आपको परवाह ही नहीं है। शायद पहले आपके साथ सिचुएशन यही रही थी कि आपके दिमाग में यही रहता था कि आपके और किन्हीं और लोगों के बीच में, स्पेशली आपके अपनों के बीच में आपको लेकर कोई गलतफहमी ना हो। अगर कुछ सिचुएशन ऐसी बन जाती थी जहाँ पर गलतफहमियों वाला वातावरण हो जाता था तो आप अपनी तरफ से उसे सुधारने की कोशिश करते थे, समझाने की कोशिश करते थे, मतलब अपनी सफाई देना। जैसे सत्य को प्रमाणित करने के लिए कोई इंसान बार बार अपनी कोशिशें कर रहा है, है ना, और सच्चाई सबके सामने होने के बाद में भी उनको स्पष्टीकरण अपना देना पड़ता है। लेकिन इस बार का ये है कि एक चेंज आया गाइस, एक चेंज आया कि अब ऐसी परिस्थितियों को बार-बार सहना नहीं है, इस पैटर्न को ही ख़त्म कर देना है, क्योंकि ये तो बार-बार चलेगा, इसे कब तक इसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया जाए। लेकिन इस बार मुझे ऐसा लगता है कि आपने कॉम्प्रोमाइज़ करने से खुद को रोक लिया है ना, और आपके कॉम्प्रोमाइज़ ना करने से शायद सिचुएशन आपकी लाइफ की ऐसी है कि हाल बहुत बेहाल है, जहाँ पर कहता है ना कि जो दिल से रिश्ता निभाता है ना, कहीं ना कहीं तकलीफ वो भोगता है गाइस, वो रो रहा है, दिल रो रहा है, क्योंकि खुद के हाथ से, खुद की मेहनत से बनाई हुई चीज़ें या खुद के लगाव से जो चीज़ें जुड़ी हुई होती है ना, और उनकी वैल्यू नहीं की जाती है, वो कहीं बिखरती हुई नज़र आती है ना, तब इंसान बहुत ज़्यादा दुखी होता है। लेकिन एक समय तक गाइस, एक समय तक कहता है ना कि हर एक चीज़ की एक अति होती है, उस अति के बाद में उसका बदलता हुआ रूप देखने को मिलता ही मिलता है। और यही चीज़ आपके साथ हो रही है कि एक हद तक में, एक अति तक में आपने इसे संभालने की कोशिश करी है। अभी आपके हाल क्या है पता है, भले आपको दर्द हो रहा है, दुख हो रहा है, लेकिन आप अपने आप को बदलना चाहते हो। ये डेथ के साथ रीबर्थ का कार्ड है गाइस, कि भले कुछ सिचुएशन एंड हुई है, लेकिन आपने ठान ली है कि आप किसी गलत चीज़ में अपनी भागीदारी नहीं दोगे, किसी गलत फैसले में अपनी भागीदारी नहीं दोगे, या जो गलत सिचुएशन आपकी लाइफ में चल रही है उसमें आप घुटने नहीं टेकोगे। यहाँ कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आप अपने लिए इतना स्ट्रॉन्ग एक्शन लेते हुए नजर आ रहे हो कि जहाँ पर चीज़ें आपके लिए बदल रही है गाइस। मतलब क्या बताऊँ इस सिचुएशन के बारे में कि किसी इंसान के मन में अभी भी यही है कि मेरी डिग्निटी मैं इस कदर बरकरार रखूं, जो हो रहा है वो ईश्वर देख रहे हैं, वो मालिक देख रहे हैं, मुझे अपनी तरफ से किसी को नहीं बताना। इवन कोई सहता जा रहा है, लेकिन जैसा होता है ना, और लोगों को कहकर अपने मन को हल्का करना, वो नहीं गाइस। आप अपनी लाइफ में इंटरफेयर भी किसी को करने नहीं देना चाहते, ना अपनी परिस्थितियों के बारे में किसी को बताना चाहते हो। स्ट्रांग होने की कोशिश कर रहे हो। सबसे अच्छी बात है कि एक जैसा होता है ना कि अगर मिरर में आप देखो ना तो आपको ये आभास होगा कि आप खुद को कितना संभालने की, खुद को कितना सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हो।
आपका इतना स्ट्रॉन्ग बिहेवियर, ये रीबर्थ यही बताता है कि एक तरीके से कह सकते हैं कि इस तकलीफ़ ने जो अभी आपकी लाइफ में चल रही है या चल रही थी कुछ महीनों पहले तक में, इसने आपको निष्प्राण जैसा किया है गाइस, लेकिन आपका साथ फिर से कहता ना कि आपको उठाने में, आपको जागृत करने में आपकी मदद कर रहा है। और यहाँ पर एक बात कहूँगा गाइस कि चमत्कार आपकी लाइफ में होगा। डेथ के साथ रीबर्थ का कार्ड आया है गाइस। कुछ ब्लेसिंग ऐसी होती है, है ना, कुछ कुछ कुदरत के फैसले ऐसे होते हैं गाइस, कुछ फेटेड चीज़ें ऐसी होती है जिन्हें कोई नकार ही नहीं सकता। दिख रहा है आपको दुख, कुछ छूटा है, लेकिन अगर आपके भाग्य में कुछ लिखा हुआ है गाइस, उसे कोई भी नहीं बदल सकता। आपको रोता हुआ देखकर शायद लोगों को हंसी आ रही है, लोग आपकी इस भाव को समझने की कोशिश नहीं कर रहे कि आपका त्याग समर्पण आपकी लाइफ में औरों के प्रति, अपनों के प्रति या किस तरीके का रहा है, किस हद तक में रहा है। सब आज भूल चुक, सब आज भूल कर बैठ गए हैं, किसी को कोई लेना देना नहीं, किसी की लाइफ स्पॉइल हो ना हो, सब अपने स्वार्थ के पीछे भाग रहे हैं। और यहाँ कोई बंदा निस्वार्थ है, है ना। आप एक्चुअल में अब जिस तरीके से मुझे पता चल रहा है ना गाइस कि आप अन्याय ना तो सहन करना चाहते हो, ना किसी सिचुएशन में अन्याय करना चाहते हो। ये एक बड़ी थिंक कह सकते हैं, ये एक मैच्योरिटी कह सकते हैं गाइस, जो समय ने आपको दी है और उसे आधार बनाकर आप किसी भी मामले को लेकर ना फैसला कर रहे हो। नज़रिया बड़ा है गाइस आपका, दृष्टिकोण बहुत सुधरा है और ये कह सकते हैं कि दूर दृष्टि रखकर आप किन्हीं बातों का फैसला ले रहे हो, सही चल रहे हो गाइस, क्योंकि सही चल रहे हो इस वजह से तकलीफ में हो। और इस बात को लेकर परेशान मत होना कि अभी आपको देखकर, आपको परेशान होता हुआ देखकर लोग हंसने की कोशिश कर रहे हैं, लोग आपकी परेशानी को और बढ़ाने की, आपका दिल जो दुखा हुआ है ना उसे और दुखी करने की कोशिश कर रहे हैं। देखो एक बात हमेशा याद रखना कि दुख देने वाला कभी भी सुखी नहीं हो सकता, लेकिन दुख भोगने वाला उसके लिए संभावना होती है कि वो आगे चलकर सुख की प्राप्ति कर सकता है, है ना। तो आप निश्चिंत रहना गाइस, आपके लिए एक कुदरत का चमत्कार कह लो, करिश्मा कह लो, ये है कि डेथ के साथ रीबर्थ का कार्ड आना, कुछ चीज़ें ऐसी आपकी लाइफ में पनपना फिर से जो आपसे संबंधित है गाइस, जो आपको उठाकर आगे बढ़ाने में मदद करे, जो सिर्फ और सिर्फ आपको लेकर हो, आपके जीवन को लेकर हो, जो औरों के बारे में सोचता है, औरों की भलाई के बारे में सोचता है, उनकी भलाई को लेकर उनके बारे में कुदरत फैसला लेती है।
आपके हर छोटे से छोटे एक्शन को, बड़े से बड़े फैसले को, आपकी हर अच्छी नीयत को, हर किसी काम के प्रति आपकी इंटेंशन को देखा गया है, है ना। क्योंकि ये आप अपने अंदर जो एक तूफान लेकर बैठे हो ना, जहाँ पर चीखें शोर मचा रही है, जहाँ पर किसी को असहाय पीड़ा है लेकिन वो सामने से किसी के सामने रो नहीं सकता, वरना दुनिया कमज़ोर समझेगी और हावी होने की कोशिश करेगी, या कुछ अपने हैं जो वो परेशान हो जाएंगे और वो आप चाहते नहीं हो। तो घुट रहा है कोई इंसान अपने अंदर, अपने भीतर। बड़ी लड़ाई चल रही है गाइस, घर पशुपेश चल रहे हैं, नींद नहीं आ रही है। इन चीज़ों में बदलाव गाइस, इन चीज़ों में सुधार, कुछ ऐसा आपकी लाइफ में होगा गाइस आपको लेकर, जो बाकायदा ये कह लो गाइस कि कुदरत ने सोच लिया है, समझ लिया है कि आपके साथ बहुत बड़ा न्याय करना है, आपको फिर से प्राण देने हैं, आपकी ज़िंदगी को अच्छा करना है, आपकी लाइफ को अच्छा करना है गाइस। आपको खुशी की प्राप्ति हो, एक भयंकर दुख में आपको एक बहुत बड़ा सुख मिलने वाला है गाइस, जिसकी उम्मीद आपने या अपनी और लोगों ने नहीं की है। ठीक है, चिंता मत करना गाइस। कहा ना कि इसी दुख में आपका कोई बहुत बड़ा सुख छुपा हुआ है, ये कार्ड कहता है। बहुत बड़ी ब्लेसिंग है गाइस। ये कुदरत के निर्णय फैसले कुछ और ही होते हैं जो हमें उस वक्त समझ में नहीं आते जब हम पीड़ा में होते हैं। ये हमें बाद में समझ में आते हैं कि मालिक ने अगर ये पीड़ा दी है तो इसके पीछे रीज़न क्या है, हमें क्या समझाना चाहते हैं या हमारे लिए क्या फैसला लेना चाहते हैं, हमारी लाइफ में क्या परिवर्तन करना चाहते हैं। एक बड़ा चेंज तो आपकी लाइफ में हो चुका है गाइस। वाकई में आपकी लाइफ काफ़ी हद तक में बदल गई है, चाहे नेगेटिव, नेगेटिव रूप में कहो गाइस कि आपकी अभी की लाइफ, अभी की सिचुएशन कुछ और ही है जो शायद आपने नहीं सोची थी कभी कि इस कदर आपकी लाइफ होगी, है ना। लेकिन अच्छी बात क्या है कि इसमें आपका अच्छा होना, है ना, आपके आंसुओं को पोंछ कर कुदरत आपको संभालेगी, आपको फिर से प्राण भरने की कोशिश करेंगे गाइस। चिंता ही मत करना, है ना। ये सिचुएशन के एंड, एंड होने के बारे में बात कर रही है कि वो सिचुएशन जो आपको तकलीफ से भर रही थी, है ना, आपके दिल को दुखा रही थी, हील होने ही नहीं दे रही थी, कि जैसे आप भूलने की कोशिश करो, अपने ध्यान को डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करो, ध्यान भटकाने की कोशिश करो, फिर से कोई प्रॉब्लम उठकर आपके सामने आ जाए।
लेकिन इस चीज़ से छुटकारा है ना, ये आपके साथ होगा गाइस। यहाँ पर रोशनी देखो, एक्चुअल में आपका सूर्य मुझे ऐसा लगता है गाइस बलवान होने लग रहा है, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं क्या करता है कि किसी इंसान की लाइफ का डायरेक्शन चेंज कर देता है। डायरेक्शन चेंज होते ही किसी की प्रॉब्लम अपने आप ख़त्म होने की रफ्तार में जाती है गाइस। तो ये समझ लो कि आपकी लाइफ आगे बढ़ने की तरफ और आपकी प्रॉब्लम पीछे छूटने की तरफ जा रही है, जिसका आमना सामना आपके साथ कभी भी नहीं होना है, है ना, कभी भी नहीं होना। निश्चिंत होकर रहना गाइस। आपकी चिंताएं ख़त्म की जा रही है। एक्चुअल में आपको इस कदर आपकी आपकी लाइफ के ऑरा को इस कदर किया जा रहा है कि कभी भी भूल से भी सपने में भी आपको ये तकलीफ ना हो, आपका बाल तक बांका ना हो गाइस। परेशान मत हो, आप कितने ज़्यादा दुखी हो या मतलब एक एक सीने में कितनी भारी घुटन है वो मालिक को पता है। करिश्मा क्या है कुदरत का, यही कह रही हूँ मैं गाइस कि इस दुख वाली बात में भी आपका कोई बहुत बड़ा सुख निहित है और ये आपके लिए आ रहा है गाइस। अनंत काल की ब्लेसिंग जो आपकी है वो आपके पास आ रही है, है ना। कभी कभी क्या होता है कि जो दिख रहा होता है वो नहीं होता, सडन कुछ और होता। फोर ऑफ कप्स गाइस, आपको पता भी नहीं है। कहा ना, यहाँ पर कार्ड्स को समझने की कोशिश करो गाइस। यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा निराशावादी है जिन्हें बिलीव ही नहीं होता कि हम तो सुन रहे हैं रीडिंग में, है ना, कुछ अच्छा होता नहीं। जैसा मैंने एक पहले एग्जांपल दिया गाइस कि एक एक मैसेज मुझे कईयों दिनों तक, है ना, कईयों महीनों तक कह सकते हैं गाइस कि मुझे कंटिन्यू में आ रहा था कि उनकी लाइफ की प्रॉब्लम ख़त्म नहीं हो रही है, वो दुखी है, वो दुखी है, उनकी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा जैसा रीडिंग में आ रहा है। लेकिन एक समय के बाद में जो ये मैं ये नहीं कह रही गाइस कि ये मेरे प्रिडिक्ट करने की वजह से हुआ ना, ये आप पर मालिक की ब्लेसिंग है, मेरा ये सोचना है, है ना। ये आपका डिवाइन टाइम है, जो रीडिंग में आई बात वो आपकी लाइफ में फलीभूत हुई या फिर आपके भाग्य का आपको मिला। तो एक समय के बाद में मैसेज आया कि मैम बाकायदा ऐसा चमत्कार लाइफ में हुआ जिसकी उम्मीद तो कर ही नहीं सकते थे, जिसके लिए संभावना दूर दूर तक नहीं लग रही थी, इस जन्म में नहीं लग रही थी, ऐसा मिरेकल भी हुआ है उनके लाइफ में। मैं आपको भी यही कहूँगी मेरे शेर कि आप इस तरीके से उदास बैठे हो, आपको नहीं पता है कि आपके भाग्य में क्या लिखा है, कुदरत ने आपके लिए क्या सोचा है, आपके लिए मिरेकल की कैसे संभावनाओं को बना रखा है। कुछ चीज़ें आपके लिए गाइस बड़े विचित्र तरीके से बनेगी सच में, जहाँ पर कभी भी अच्छा आपकी लाइफ में होगा ना तो सडन होगा गाइस।
ऐसा नहीं है कि मतलब उसके लिए आप पहले से प्लानिंग करो या कुछ ऐसा, मतलब जैसे कि कैसे समझाऊँ मैं इसे कि कोई भी खुशी मिलने वाली होगी ना आपको, कोई भी ब्लेसिंग मिलने वाली होगी ना, जैसे कोई इंसान एकदम चुपचाप बैठा है और आकर उन्हें एकदम कोई गुड न्यूज़ दे दे या फिर कोई ऐसी ऐसी बात कहे जो उनके लिए एकदम खुशी मनाने वाली हो, जैसे कोई सरप्राइज़ दे दे उन्हें, है ना, तो बिल्कुल कुछ ऐसा आपके साथ होगा गाइस अनएक्सपेक्टेड कि आप उदास बैठे हो, आपको किसी बात का इल्म ही नहीं है, है ना, किसी बात का भनक भी नहीं है और अचानक से ही आपकी लाइफ में कुछ आ जाना। जैसे आपको ऐसा लग रहा है कि आपके सारे बाउल्स खाली हो गए, आपसे जिसने जो छीनना था, जो जो आपसे लेना था ना, उन्होंने आपका मिसयूज़ कर लिया है, आपसे छीन लिया है, अब आपके पास कुछ बचा नहीं है। आपके पास बहुत कुछ है गाइस, जो छूटा है वो तो कुछ भी नहीं है, लेकिन आपके भाग्य में इतना है कि कह सकते हैं गाइस कि आप धनी हो। मैं केवल फिनेंशियल मैटर को लेकर बात नहीं कर रही, पैसों को लेकर बात नहीं कर रही हूँ। काफ़ी सारे मामले ऐसे हैं गाइस, है ना, जहाँ पर आपका पनपना, आपकी ग्रोथ, आपकी आपकी जीवन की, है ना, ग्रोथ, आपकी लाइफ में, लाइफ से अंधेरा ख़त्म होना, सकारात्मकता आपकी लाइफ में आना और आपके चेहरे पर दिल से मुस्कान आना, ये होगा और इनकी वजह भी बनेगी, है ना। परेशान मत होना, यहाँ पर आपको उम्मीद नहीं है, बट मालिक कह रहे हैं कि आपको उम्मीद रखनी है, उम्मीद को टूटने नहीं देना, उन पर श्रद्धा भाव रखना है। करने वाले वो हैं गाइस, है ना, और आपकी तकलीफ का स्तर उन्होंने देखा है, ठीक है। तो किसी भी बात को लेकर चिंता मत करना। सबसे पहले तो आप अपनी ग्रोथ के लिए रेडी रहो गाइस, है ना। और इमोशनली फुलफिलमेंट आपको इस कदर मिलेगा जितना आपने सोचा भी नहीं है। आपको ऐसा लगता है शायद कि आप डिज़र्व नहीं करते या इतना आपने अपनी लाइफ में डिसरेस्पेक्ट झेली है ना, तो जिसकी वजह से ये कहता है ना कि, कि कोई इंसान एक लायक है किसी रेस्पेक्ट का या फिर इमोशंस इमोशंस के, है ना, प्यार और लगाव का, लगाव को डिज़र्व करते हैं, लेकिन उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि बहुत करीब से कह सकते हैं गाइस कि किसी ने डिसरेस्पेक्ट इतनी झेली है और बाहर से अगर या कहीं और लोगों से अगर उन्हें रेस्पेक्ट मिलती है, प्यार मिलता है ना, एक बार शंका का डंका बजता है, नहीं पत, नहीं ये सच नहीं हो सकता, मेरा मिसयूज़ करना चाहते हैं या कुछ और, है ना। मतलब वो एक ट्रस्ट वाली बात नहीं, लेकिन ऐसा ही होता है गाइस कि कि जब हम और लोगों पर या जल्दी से विश्वास कर लेते हैं ना, तब वो टूटता बहुत जल्दी है गाइस। और जब हमारा विश्वास उठ जाता है ना, तब हमारी लाइफ में अच्छे लोग भी आते हैं जिन पर भी हम भरोसा नहीं करते, जिन पर भी हम विश्वास नहीं करते।
है ना। पर वो हमें समझाने की कोशिश करता है अपने एक्शन से, हमें हमारे लिए ऐसी परिस्थितियाँ निर्मित करते हैं कि हमें उन पर बिलीव होता है, उन पर ट्रस्ट जगता है, है ना। तो अपनी ग्रोथ के लिए रेडी रहना और मिरेकल के लिए रेडी रहना गाइस। डेफिनेटली आपका, आपके साथ मिरेकल होगा, ठीक है। आपकी कोई विश भी पूरी होगी, चिंता मत करना, ठीक है। फाइनेंशियल मैटर को लेकर तो दिक्कत ही मत करना गाइस, अपने आप आपके लिए रास्ते बनेंगे, ठीक है। ये लो, अभी कहाँ जस्ट हो सकता है कि पैसों को लेकर चिंता है कि चलो जो हुआ सो हुआ, उसे भूलकर आगे बढ़ने की कोशिश करूँ, लेकिन उसके लिए मेरा आत्मनिर्भर होना ज़रूरी है, वरना मेरा हाल क्या होगा, मैं संभालूंगी कैसे, संभालूंगा कैसे, है ना। मुझे अपने पैरों पर खड़ा होना है, संबल बनना है, आत्मनिर्भर होना है और अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी जो भी मेरे पास बचा है ना, रेस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छे से निभाना, उस, उसके लिए व्यवस्था कैसे होगी। टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया गाइस। कहा ना, देखो कभी-कभी कुछ बुरा भी इस वजह से घटित होता है ताकि अच्छा आपके लाइफ में आ पाए। कप्स खाली भी इसी वजह से किया जाता है ताकि कुछ अच्छा आपकी कप्स में भरा जाए, है ना। यहाँ पर भी जैसा कहा ना कि आपकी लाइफ पर से अंधेरा खत्म होगा और डेथ के, डेथ और रीबर्थ दोनों एक ही, जैसे कुछ चीज़ें ख़त्म होते ही आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत हो गई। आपको किन्हीं चीज़ों का अंत लग रहा है, वो अंत नहीं है गाइस, एक नया चैप्टर है, एक नई शुरुआत है, एक नया आरंभ है, है ना, जो आपकी डेस्टिनी और आपका भाग्य आपके लिए लेकर आ रहा है। तरीका यही था गाइस, अगर ये तरीका नहीं होता तो आप शायद वो ब्लेसिंग ही प्राप्त नहीं कर पाते जो आपके लिए बहुत बड़ी है, जिसे, जिसे आप डिजर्व करते हो गाइस। भले तकलीफ मिली, लेकिन ये तकलीफ आपकी तकलीफ को ख़त्म करने के लिए। टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है कि ये आपके भविष्य को निर्मित करने जा रहा है गाइस, आपके फ्यूचर को सुरक्षित करने जा रहा है, आपको प्रोटेक्शन दे रहा है, आपके आत्मविश्वास को बढ़ा रहा है। टेन ऑफ पेंटिकल्स बात करता है आपके कैरियर को सुरक्षित करना, ठीक है, आपके लिए आर्थिक सोर्सेज, आर्थिक साधन लेकर आना, है ना, कुछ ऐसी व्यवस्थाएं करना गाइस जिससे कि आपका आत्मविश्वास का लेवल बढ़े, आपको लगे कि मैंने अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी को निभाने के लिए कुछ ना कुछ किया, है ना। मतलब काफ़ी सारे फैसले गाइस आप अपने आधार पर अपने लिए लेना चाहते हो और उसी के लिए कहते हैं ना कि ये वातावरण निर्मित किया गया है। बहुत कुछ करने वाले हो गाइस आप, बहुत कुछ। अभी इन दिनों में हो सकता है कि बच्चों की किलकारियाँ कह सकते हैं या खेलने कूदने की आवाज़ें जो होती है ना, ये आपको बहुत आ रही है। मतलब बच्चों का झुंड जो पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है दिखाई दे रहा है, या बच्चे हो सकते हैं कि इन दिनों में आपके पास आना बहुत पसंद कर रहे हैं या बच्चों के साथ बातचीत बहुत कर रहे हो। मैं केवल घर के बच्चों के बारे में बात नहीं कर रही गाइस, एक ये संकेत जो अभी हो सकता है इन दिनों में आपको नजर आ रहा है, ये कहीं ना कहीं, क्योंकि बच्चे भगवान के रूप होते हैं गाइस, और ये भी संकेत का जरिया बनते हैं।
कि फिनेंशियल मैटर को लेकर चिंता जिस जिस भी हद तक में है ना, वो चिंता आपकी दूर होगी, है ना। जॉब भी लगने की संभावना है आपके, कैरियर में सफलता प्राप्त करने की संभावना लग रही है आपके। हम्म, कोई डील नहीं हो रही थी तो डील होने की संभावना लग रही है, या कहीं ना कहीं किसी अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे थे, है ना, कि कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिससे कि आ, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाओ, है ना, आप अपनी लाइफ को अपने तरीके से जी पाओ, तो उसके लिए व्यवस्थाएं होना, कुछ तो होगा गाइस आपके लाइफ में। आपका बिल्कुल ऑरा चेंज होने वाला है गाइस। आपके लिए कुछ बड़ी प्लानिंग चल रही है, मुझे ऐसा लगता है गाइस। एक छोटे स्तर पर की बात नहीं है, है ना, क्योंकि यहाँ पर ब्राउन कलर का डॉगी आया जो एक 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 किसी बात के ख़त्म होने का, यहाँ पर डेथ का कार्ड, एंडिंग, और टेन का कार्ड, टेन का कार्ड है, टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, यानी एक एंडिंग तो आपने देखी है, है ना। पर जैसे कहता है ना कि कोई इंसान जुड़ा रखता है ना तो उन्हीं को तकलीफ होती है, और जो जुड़ाव नहीं रखता ना उन्हें कोई आभास ही नहीं होता। आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ोगे गाइस, बहुत बढ़ोगे, ठीक है। और आपके साथ बुरा करने वालों ना, आप आपकी कदर जिन लोगों ने नहीं की है ना, एक समय के बाद में देखना उन लोगों को आपकी कितनी कदर होगी, ये तो पक्का है गाइस, क्योंकि आपने कुछ नहीं खोया है, है ना, आपको खोने वाले ने खोया है, ये दिमाग में रखना। सिक्स ऑफ वैंड्स, ओके, इसके पास में आया है, थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स के पास में आया सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड। ये है चेंज का, रियल चेंज ये है। ऐसी सिचुएशन से आपको यहाँ तक में लेकर आना, ये इतना बड़ा बदलाव है गाइस कि किसी इंसान को कहते हैं ना कि बिल्कुल अंधेरे से उठाकर ना रोशनी में लेकर आना, बिल्कुल कुछ वैसा जो इंसान समझ रहा है हार गया वो, जिसके सामने कोई भी परिस्थिति सुधरने का नाम नहीं ले सकती या फिर कुछ चेंज इस कदर नहीं आ सकता जिसकी वो उम्मीद करे, कल्पना करे, निराशा भरपूर हद पार कह सकता है ना कि निराशा, लेकिन उन्होंने सरेंडर किया है सिचुएशन को, और वही सिचुएशन उनको जिताने में मदद करे। सिक्स ऑफ वैंड्स का कार्ड लेकर आई है, ये लो पलटवार कहते हैं ना गाइस कि जैसे कि मालिक इस युद्ध में मेरी तरफ से युद्ध आप लड़ो, है ना, इस परिस्थिति को आप संभालो और मेरी तरफ से पास से आप फेंको मालिक।
वहाँ पर क्या है, वहाँ पर एक बात याद रखना कि खिलाड़ी सबसे बड़ा जो है ना वो मालिक है। और अगर आप आपने अपनी लाइफ को उन्हें सुपुर्द कर दिया और ये कह दिया ना कि मेरी तरफ से युद्ध, मेरी लाइफ का आप लड़ो, मेरी तरफ से पास से आप फेंको, वहाँ पर निश्चिंत हो जाओ कि उसके बाद में आपको पलट कर देखने की कोई आवश्यकता नहीं है। फिर कुदरत के न्याय के लिए तैयार रहो गाइस, जहाँ पर एक सुनिश्चित जीत जो होती है ना वो तय होती है, वो डिवाइन के द्वारा। जहाँ कोई बंदा गलत नहीं है बट उन पर झूठे आरोप भी लग रहे हैं, है ना। जहाँ पर कोई इंसान अपनी मेहनत दे रहा है, उनकी मेहनत खाली जा रही है। जहाँ पर उनका हक है वो हक उनसे छीना जा रहा है। काफ़ी सारी चीज़ें हैं गाइस, बताने को काफ़ी सारी चीज़ें हैं, है ना, समझ में सब कुछ आता है। पर यहाँ पर मैं आपको संभल रहने के लिए, यहाँ पर मैं आपको साहस रखने के लिए कहूँगी, कुछ चीज़ें जो दिख रही है उससे बिल्कुल कुछ अलग ही आपकी लाइफ में होगी, बाकायदा होगी गाइस। परवाह मत करना, फिक्र मत करना। बस मैं एक बात आपसे बार बार कहती हूँ, अगर आप मालिक पर ट्रस्ट रखते हो तो अटूट ट्रस्ट रखो, अटूट बिलीव रखो गाइस, है ना। आप आपकी नैया वही पार कराएंगे, आपकी लाइफ में फिर से खुशी वही लेकर आएंगे। यहाँ पर फिर से खुशी आपकी लाइफ में एंटर हो, उसके बारे में भी कहा जा रहा है, है ना। एक नया चैप्टर की शुरुआत आपकी लाइफ में हो रही है, एक नया आरंभ आपके लिए कुदरत लेकर आ रही है गाइस। टेन ऑफ पेंटिकल्स यानी संपूर्ण खुशी से नवाजा जाना, है ना, जो एक बंदा डिजर्व करता है, जो किसी बात के लिए, कुछ किसी खुशी के लिए बहुत तरसा है, बहुत तड़पा है, लोगों को देख देख कर कि मतलब कैसे खुशी मिल जाती है, है ना, और आपको अभी तक खुशी क्यों नहीं मिली। कंपैरिजन, तुलना, अपनी पर्सनालिटी को लेकर, अपने बिहेवियर को लेकर, अपनी किस्मत को लेकर, सब चीज़ें ठीक हो रही है गाइस, सब चीज़ें ठीक हो रही है, लेकिन आपको इतना स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है कि इसे अभी के सिचुएशन में आप उतना नहीं समझ पा रहे हो गाइस। आपकी हिम्मत की शाबाशी आपको कितनी दी जा सकती है, ये जब कहते हैं ना समय पार हो जाएगा तब आपको पता चलेगा, है ना, कि आपने क्या कमाल करा है। क्योंकि एक बात कहूँगा इसके, अगर कुदरत किसी के लिए इतना बड़ा एक्शन लेते हैं और जजमेंट करते हैं या फिर अपनी तरफ से हस्तक्षेप करते हैं ना, मामला बड़ा होता है, छोटा नहीं होता। परिस्थितियों को समझने की कोशिश करो।
Seven of swords, seven of wands. कहा ना यहाँ पर मुझे ब्राउन कलर का डॉगी ने इंगित कर दिया, आपको सपने में ब्राउन कलर का डॉगी दिखा होगा, पक्का दिखा होगा गाइस, या इन दिनों में बहुत ज़्यादा दिख रहा है, क्योंकि किसी चीज़ के छूटने की बात, और ये अब वो बात नहीं है गाइस कि अब भी आपकी लाइफ से कुछ लोग छूटेंगे ना। अब अगर कुछ छूटना है, कुछ टूटना बिखरना है, या आपसे किसी चीज़ का कटाक्ष होना है, तो वो आपकी बुरी सिचुएशन है गाइस, वो आपका दुख है, आपको दुख देने वाले लोग हैं गाइस, जिससे आप अपनी लाइफ को सिक्योर कर पाओ, आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ बढ़ पाओ, है ना। कुछ कहते हैं ना, बेवजह की चीज़ों का, बेवजह की परिस्थितियों का आपकी लाइफ से निकलना, ये चेंज गाइस, ये ट्रांसफॉर्मेशन कह सकते हैं, एक एक बड़ी बात कह सकते हैं गाइस कि कुछ ऐसा आपकी लाइफ में घटित होने वाला है जो आपके हाल को बदल दे, आपकी काया किस कदर बदलने वाली है वो देखना, आपका व्यवहार कितना सौम्य होने वाला है। आप जितना नेगेटिव अभी इस लेवल तक में सोच रहे हो ना, आपसे ज़्यादा कोई पॉजिटिव इंसान आप अपने इर्द गिर्द में नहीं देखोगे। देखना इतनी सकारात्मकता आप में होगी, इतना ऑरा आपका पॉजिटिव होगा। और भले आज अगर आपका मालिक पर से विश्वास टूटता है, फिर से जुड़ता है, फिर से टूटता है, फिर से जुड़ता है ना, एक समय में देखना इतने आस्तिक और इतने कहते हैं ना कि मालिक पर श्रद्धा भाव आपका होना, क्योंकि साक्षात मिरेकल कहते हैं ना गाइस, वो देखोगे आप अपनी लाइफ में कि अगर ये चीज़ मेरी लाइफ में अच्छी हुई है तो ये मेरी संभावनाओं से परे, मेरी उम्मीदों से परे, मेरी कल्पना से परे मेरे मालिक ने करी है। ये बिल्कुल इतना ट्रस्ट आपको मालिक पर होगा। जो मैं कहती हूँ ना कि मिरेकल हो ना तो ऐसा हो कि मालिक की मौजूदगी का एहसास हो जाए। कितना बदलाव आपके आपके साथ होगा, कितना बदलाव आपकी लाइफ में होगा गाइस। कुछ है आपकी लाइफ से जुड़ा हुआ कुछ है। एक काम करना गाइस, अगर लग रहा है ना कि आपको अभी इन दिनों में गुस्सा ज़्यादा आ रहा है, आपकी एनर्जी बैलेंस में नहीं जा रही है, तो अभी थोड़े दिन तक मैं ना रेड कलर को अवॉइड कर देना। इससे क्या है ना कि आपका गुस्सा थोड़ा और ज़्यादा प्रभावी हो जाता है, है ना, थोड़ा गुस्सा ज़्यादा आता है, तो एक बार हो सकता है तो रेड कलर को या ब्लैक कलर को अवॉइड कर देना, ठीक है, ये ठीक रहेगा आपका। और एक काम करना, एक और काम करना कि अगर ध्यान कर रहे हो आप तो अपने मणिपुर चक्र पर काम करना, है ना, ये बहुत ज़रूरी है गाइस आपके लिए।
एट ऑफ वैंड्स गाइस, देखो कुछ आ रहा है आपकी लाइफ में, ये मिरेकल है गाइस, ये पक्का मिरेकल है। Wow, thank you so much मालिक, मैं सच में आपके लिए बहुत खुश हूँ मेरे शेर, मेरे योद्धा, सच में आपके साथ कुदरत मालिक जिनको भी आप मानते हो ना, वो आपका साथ देंगे गाइस। एक बात समझ लो कि आपकी इस लाइफ में क्या आप हमेशा के लिए अनंत काल का साथ पहले से लेकर आए हो, मालिक आपके साथ है, वो आपकी तरफ से ये समझ लो आपके इस युद्ध में खड़े हैं, तो पक्का है आपका जीतना, पक्का है आपकी लाइफ का बदलना, पक्का है आपको सुख की प्राप्ति होना, पक्का है आपके साथ मिरेकल होना, वो भी बहुत बड़ा, जो जीवन की आखिरी सांस तक आपको याद रहेगा गाइस। ठीक है, यहाँ पर है टेन ऑफ पेंटिकल्स, यानी आपको इतनी ग्रोथ देना, इतना संबल बनाना कि कभी भी धन का अभाव आपकी लाइफ में ना हो। ये वो बात है गाइस। यहाँ पर डेथ का कार्ड, कार्ड समझो आप कितने विपरीत, एक अंधकार और एक बिल्कुल रोशनी की बात कर रहा है, एक अमावस और एक पूर्णिमा की बात कर रहा है। ये है ट्रांसफॉर्मेशन गाइस, ये है लाइफ का बदलना। यहाँ पर कोई इंसान इतना दुखी और यहाँ पर खुशी के कोई ठिकाने नहीं है, और यहाँ पर सोच सोच कर बैठे हैं कि कभी क्या कोई लाइफ में खुशी आएगी, कभी कुछ अच्छा होगा लाइफ में। बहुत कुछ अच्छा होगा गाइस, बहुत कुछ अच्छा होगा। ये देखो, इसे समझने की कोशिश करो, ये क्या हाल है आपके, आंखें रो रो करना आंखों के हाल बुरे कर दिए हैं। और यहाँ पर देखो खुशी का कोई ठिकाना नहीं। मालिक मैंने जो चाहा था ऐसा कैसा मिरेकल किया कि मेरी उम्मीद से परे मेरी लाइफ में मुझे बहुत कुछ दिया है, बहुत बड़े जस्टिस किए हैं मेरे साथ, सारी नकारात्मकता को ख़त्म करके मेरी लाइफ को प्रोटेक्टेड कर दिया, सुरक्षित कर दिया। ये जीत गए हम, बिल्कुल कुछ वैसा। ये मिरेकल आपके भाग्य में है। मालिक यही कह रहे बेटा खुश रहो, चिंता मत करो, उन पर बिलीव रखो, बिलीव रखो, आपको आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है। कैसे समझाऊं मैं आपको, सच में कभी-कभी मेरे पास शब्द नहीं होते, कभी-कभी एनर्जी इस कदर होती है और मुझे समझ में आता है कि आपका दिल का हाल क्या है। बाकायदा गाइस मैं बहुत अच्छे से समझ पाती हूँ, है ना। आपको कहने की आवश्यकता नहीं, अगर आप मेरे सामने खड़े हो ना, मैं आपकी आंखों से समझ जाऊंगी कि आपके मन में क्या चल रहा है। मुझे एहसास होता है उसका। कुछ लोग मुझसे टेलीपैथिक कनेक्टेड है, है ना, कि वो शायद हो सकते हैं कि मन में कोई क्वेश्चन कर रहे हैं और रीडिंग के ज़रिए वो आंसर आता है आपके, वो कनेक्शन है हमारा, है ना। ये देखो मंजिल ये हो ना गाइस, तो चिंता किसी बात की नहीं, है ना। परेशान मत हो, अभी आपके सर में पेन बहुत ज़्यादा रह रहा है, हम्म, और ये देखो हेल्थ का इशू भी है, सर में पेन हो रहा है, भारीपन हो रहा है, कुछ बुरी बातें याद आ रही है पलट पलट के, ये सब भूल जाओगे, इसका महत्व नहीं रहेगा लाइफ में। इन्हें करोगे आप टोटल इग्नोर, है ना। ये एटीट्यूड, क्योंकि आ रहे हो मैजिशियन की एनर्जी में। बहुत खुशी मिली मुझे कि आपके लिए मैजिशियन का कार्ड आया है। बिल्कुल गाइस, बहुत प्रभावशाली आपको बनाया जाएगा सच में। किसी की किस्मत क्या है पता है? किसी की किस्मत है खुद को भी हैरान करना और लोगों को भी हैरान करना। यही होता है आपके साथ। प्रॉब्लम आती है आपकी लाइफ में तो सडन आती है, खुशी मिलती है आपको तो सडन मिलती है, यही चीज़ें चलती है, ठीक है। और आपको अब खुशी मिलेगी ना, आपके मैनिफेस्ट करने से मिल रही है गाइस। कुछ चीज़ें आपने भूले भटके कहते हैं ना <laughs> सोच कर रखती है। कोई बड़ी खुशी के बारे में कह रही हूँ मैं, जो आपकी लाइफ को बदलने वाली है, उसके बारे में आपने सोच कर रख दी है और वो खुशी आपकी जो है ना मैनिफेस्ट हो रही है गाइस। आपने इसके लिए कोई ज़्यादा प्रयास नहीं किया। अब देखो, जिन चीज़ों के लिए प्रयास किए ना वो आपको मिली नहीं, और जिन चीज़ों के लिए प्रयास ही नहीं किए, एक दो बार सोच कर रख दी ना, वो आपको मिल रही है। ये आपके साथ होती है। एक्चुअल में आपकी इच्छा शक्ति आपके काम करती है गाइस, कि जहाँ पर आप कोई एक बार सोचोगे ना तो वो चीज़ें जल्दी से फल जाती है और आपको हैरान करती है। अरे मैंने तो सिर्फ मन में सोचा था, बिल्कुल मैंने उस पर कोई उम्मीद या अपना कोई आ, अपना कोई प्रेशर नहीं रखा था कि ये पूरी हो ही हो, है ना, लेकिन वो पूरी हो जाती है। लेकिन जिन चीज़ों की आप बार बार प्रार्थनाएं करते हो, हम्म, या जिन चीज़ों को कहते हैं अपनी तरफ से मैनिफेस्ट करने की कोशिश करते हो ना, उनमें देरी लगती है। एक्चुअल में इसका मतलब क्या है कि आपको जो भी मैनिफेस्ट करना है, जो भी इच्छा मांगनी है ना मालिक से, तो उसके लिए आप दबाव या प्रेशर या किसी तरीके की एक एक सोच कर मत बैठो गाइस, वो करके आप फ्री हो जाओ। क्योंकि कुछ चीज़ें जो आपने मैनिफेस्ट कर ली है ना अपनी इच्छा शक्ति से, वो आपको भी पता है कि सिर्फ एक बार यूं ही मन में आया मेरे और वो फला है। तो इस संकेत को समझने की कोशिश करो कि आपको इतना परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप एक बार प्रार्थना कर लो, एक बार अच्छे से मालिक के सामने अपने विश को रखने की कोशिश करो, अपने आप वो पूरी हो जाएगी। आपको ये नहीं है कि दिन में आपको इतनी बार कहना पड़ेगा, है ना। कनेक्ट हो मालिक से, लेकिन बहुत अच्छे से गाइस, मन साफ रखकर और दिल खुश रखकर, हम्म, ठीक है ना जी। तो गाइस ये थी आज की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आई है। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।